shivpuri शहर के सोन चरैया होटल के पीछे कॉलोनी में अचानक से एक पंडित जी के घर में एक अनोखा हरे कलर का सांप देखा गया, जिसे देख कॉलोनी के लोग घबरा गए। तुरंत नरवर के रहने वाले सर्पमित्र सलमान पठान को सांप की सूचना दी गई। पठान तुरंत नरवर से shivpuri के लिए निकले और देखा तो पठान ने बताया कि यह भारत का ग्रीन कील बैक सांप है, जो भारत में कुछ जगहों पर ही पाया जाता है। इंसानों के मरने की वजह से इस सांप की प्रजाति विलुप्त होने के कगार पर है। पठान ने बताया कि यह सांप सेमी वेनमस है, जो आधा जहरीला होता है। यह सांप देखने में काफी खूबसूरत लगता है। पठान ने बताया कि कभी भी अंधविश्वास के चक्कर में ना पड़े, सांप निकलने पर या काटने पर कभी घबराए नहीं, ना आप मुझे कॉल करें और हॉस्पिटल का सहारा लें। पठान ने हरे सांप को सुरक्षित पकड़ उसे जंगल में रिलीज कर दिया। पठान हर रोज दिन रात अपनी जान की परवाह न करते हुए बेजुबान जानवर एवं गरीबों की मदद के लिए हर वक्त खड़े रहते हैं और उनका कहना है कि मरते दम तक मैं गरीबों को मदद देता रहूंगा और बेजुबान जानवरों को हमेशा ही बचाऊंगा।